इस कार्यक्रम को इसलिए बनाया गया कि सूखे से जितने भी क्षेत्र प्रभावित हैं, जिसके कारण उनके विकास की गति जो है वो धीमी हो गई है तो उसे निरंतर आगे की ओर बढ़ाना। और इसमें क्या-क्या बातें होनी चाहिए जिससे वो क्षेत्र विकास करेगा। तो पहला इसमें कहा गया कि जो स्थानीय लोग हैं, इस समिति ने बोला कि जितने भी सूखा संभावित क्षेत्र के स्थानीय लोग हैं, उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार उपलब्ध करवाना। साथ ही साथ सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए जो सिंचाई के साधन हैं, वो सिंचाई के साधन को और अधिक जो है वो विकसित किए जाए, या हम कहें कि जिससे सिंचाई के अधिकतम साधन विकसित किए जाएंगे तो सूखे के प्रभाव को कम किया जा सकता है। अब इसके अंतर्गत क्या-क्या कार्य किए गए, तो शुरुआत में तो हम देखेंगे कि जब ये योजना बनाई गई, ये कार्यक्रम बनाया गया, तो शुरुआती स्थिति में या शुरुआती स्तर पर जो सिविल निर्माण कार्य हैं उन पर बहुत अधिक जोर दिया गया। लेकिन बाद में ये महसूस किया गया कि इससे बात नहीं बनेगी और जो मतलब शुरुआत में तो सिविल निर्माण कार्य इसलिए इस पर जोर दिया गया क्योंकि ऐसे सिविल निर्माण कार्य जिसमें बहुत अधिक श्रमिकों की या लेबर्स की आवश्यकता होती है, इस पर जोर दिया गया, जिससे वहाँ रहने वाले जो स्थानीय लोग हैं उन्हें अधिक से अधिक मात्रा में रोजगार जो है वो उपलब्ध हो सके। लेकिन बाद में ये लगा कि भाई इससे बात नहीं बनेगी और इसके बाद फिर दूसरे स्तर पर देखा गया कि जो सिंचाई परियोजनाएं हैं, सिंचाई परियोजनाओं के साथ-साथ जितने भी जो वहाँ पर लवणीय भूमि मिलती है, उस लवणीय भूमि के लिए भूमि विकास कार्यक्रम और साथ ही साथ वृक्षारोपण और चारागाह, चारागाह को विकास, चारागाह के विकास के लिए कार्यक्रम बनाए गए और ग्रामीण सेवाओं पर भी जोर दिया गया। ये कार्य जो हैं इस सूखा संभावित क्षेत्र के विकास के लिए किए गए। अब हम ये देखते हैं कि लगातार हमारे देश की जनसंख्या तो बढ़ रही है, जनसंख्या का दबाव जो है वो कम नहीं हो रहा है। तो क्या हम आ, मतलब इस कार्यक्रम को जब चलाया गया तब भी ये महसूस किया जाने लगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जोर जो है वो हम कृषि और उससे संबंधित कार्य पर ही दे रहे हैं और जनसंख्या तो लगातार बढ़ रही है, उसका दबाव लगातार बढ़ रहा है। और इसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि आ, हमारे आवश्यकता की पूर्ति के लिए ही हम ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हर जनसंख्या को भोजन की आवश्यकता है। और इसके लिए हम बहुत अधिक उर्वर उर्वरकों का प्रयोग या कीटनाशकों का प्रयोग कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सिंचाई जो है वहाँ पर कर रहे हैं और उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं। और जितनी भी भूमि है हमारे पास, पहले ही लवणीय है, उसे और ज़्यादा लवणीय बनाते जा रहे हैं और भूमि की पूरी जो उपजाऊपन है उसे हम नष्ट करते जा रहे हैं, क्योंकि जितनी कृषि भूमि उपलब्ध है उससे तो हम ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कृषि उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश कर ही रहे हैं। और साथ ही साथ फिर इस क्षेत्र में ये महसूस किया गया कि जो किसान हैं वो उपलब्ध कृषि भूमि के अतिरिक्त जो सीमांत कृषि भूमि है उनका भी प्रयोग करने के लिए मजबूर हो गए हैं, क्योंकि जनसंख्या जो बढ़ रही है और उन्हें अनाज उपलब्ध कराना फर्स्ट प्रायोरिटी है। तो इस कार्यक्रम के तहत ये महसूस किया गया कि बढ़ते जनसंख्या के दबाव के कारण और कृषि भूमि के लगातार जो है अधिक से अधिक उपयोग करने के कारण भूनिम्नीकरण की जो समस्या है वो प्रमुख रूप से उत्पन्न हो रही है। देखा गया कि भूमि का उपजाऊपन है वो लगातार नष्ट होता जा रहा है। तो फिर इसके लिए ये महसूस किया गया कि जो ये क्षेत्र हैं यहाँ पर कृषि और उससे संबंधित कार्य के अतिरिक्त वैकल्पिक रोजगार के अवसर जो हैं वो ढूंढे जाएं, या ये महसूस किया गया कि जो स्थानीय लोग हैं उन्हें और अधिक रोजगार उपलब्ध कराने के लिए कृषि से अतिरिक्त उन उसको छोड़कर, मतलब उस पर और बहुत ज़्यादा फोकस ना करें और एक वैकल्पिक व्यवस्था बनाई जाए जिससे कि वहाँ के लोगों को अधिक से अधिक रोजगार जो है वो उपलब्ध किया जा सके। इसमें एक छोटा सा प्रश्न ये बनता है और अक्सर ये पूछ लिया जाता है कि जो पंजाब है और हरियाणा और साथ ही साथ जो उत्तरी राजस्थान है, इसके जो सूखे प्रभावित क्षेत्र हैं वो सूखे से कैसे अप्रभावित रह जाते हैं। तो इसमें आपका उत्तर होना चाहिए कि ये पंजाब, हरियाणा और जो उत्तरी राजस्थान है यहाँ पर सिंचाई की जो सुविधा है वो अच्छी सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है, जिसके कारण ये सूखे से बच जाते हैं। तो आ, हमने बात की कि जो देश में जितने भी सूखे संभावी क्षेत्र हैं उनके विकास के क्या-क्या कार्यक्रम बनाए गए, कौन-कौन से क्षेत्र इस कार्यक्रम के अंतर्गत चिन्हांकित किए गए, इनका उद्देश्य क्या था, और साथ ही साथ इनके लिए किस प्रकार की व्यवस्था जो है वो बनाई जाए, जैसे जिससे कि हम ये जितने भी सूखे संभावित क्षेत्र हैं उसका अधिक से अधिक विकास जो है वो कर सकें। बच्चों, हमने शुरुआत में ही बात की थी कि जो हम नियोजन की बात कर रहे थे या PLANNING है ना, तो देश की संदर्भ में जब हम इसे देख रहे हैं कि देश की अर्थव्यवस्था के विकास के लिए जो योज, योजना या PLANNING जो बनाई गई तो उसका उद्देश्य क्या था, हम कैसे अर्थव्यवस्था का विकास करेंगे, हम ज़्यादा से ज़्यादा कृषि क्षेत्र में उत्पादन को बढ़ावा देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिले और लोगों की आय जो है वो अधिकतम आय लगातार बढ़ती जाए। ये सभी जो हैं, इन सभी माध्यमों से हम अपने देश की अर्थव्यवस्था का विकास कर सकते हैं या उसे बढ़ावा दे सकते हैं। और ये तभी संभव है जब हम अपने संसाधनों का, उपलब्ध जितने भी संसाधन हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा समुचित उपयोग कर पाएँ, वैज्ञानिक और तकनीकी दोनों ही विधियों को अपनाकर। तो ये आ, हमने देखा भी था कि भाई अलग-अलग पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से आ, ये जो कार्यक्रम है वो तय किए गए थे। अब इसी जो प्रादेशिक नियोजन की हम बात कर रहे थे उसमें हमने जो तीन देखे कि पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रम, है ना, इन सभी में आपका एक जो अंतिम विकास कार्यक्रम इसके अंतर्गत चलाया गया वो है जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, संभावी जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इसका, इसे हम आईटीडीपी के नाम से भी जानते हैं, इंटीग्रेटेड ट्राइब डेवलपमेंट प्रोग्राम, समन्वित जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। तो आइए हम इसमें एक जो बोलते हैं केस स्टडी है ना, या स्पेशली हम किसी एक क्षेत्र का जो अध्ययन कर रहे हैं तो उसके अंतर्गत, या मैं ये कहूँ कि जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत जो आपके सिलेबस में है भरमौर क्षेत्र का विकास कार्यक्रम या भरमौर क्षेत्र का एक केस अध्ययन, केस स्टडी, इसकी हम आज चर्चा करते हैं। ये जनजाति, जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत हम देखते हैं कि जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश के जो और अन्य जिले जिन्हें इस जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत रखा गया, उसमें एक प्रमुख है आपका भरमौर क्षेत्र। तो आइए हम जान लेते हैं कि आ, सबसे पहले ये भरमौर क्षेत्र है कहाँ और इसकी क्या विशेष बात है।
भरमौर क्षेत्र जो है वो हिमाचल प्रदेश के चंबा ज़िले की जो दो तह, तहसीलें हैं, भरमौर और होली, यहाँ पर स्थित है। और इस क्षेत्र को 21 नवंबर 1975 को एसटी क्षेत्र या आ, हम कहें शेड्यूल्ड ट्राइब क्षेत्र के अंतर्गत अधिकृत किया गया या गजेटियर में आ, ये बताया गया कि ये जो भरमौर क्षेत्र है ये शेड्यूल्ड ट्राइब क्षेत्र जो है वो की घोषणा की गई। शेड्यूल्ड ट्राइब्स क्षेत्र के अंतर्गत इसकी घोषणा की गई। अब इसकी प्रमुख बातें क्या हैं, इस क्षेत्र की क्या विशेषता है? तो इस क्षेत्र की प्रमुख विशेषता ये है कि इस भरमौर क्षेत्र में प्रमुख रूप से गद्दी जनजाति के लोग निवास करते हैं। इस क्षेत्र की जो जनसंख्या है 2011 जनगणना के अनुसार वो उनतालीस हजार एक सौ तेरह है, 39113। और यहाँ पर जनसंख्या जन, जनसंख्या घनत्व जो है वो 21 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर मिलती है। और ये जो गद्दी जनजाति के लोग हैं ये प्रमुख रूप से गद्दियाली भाषा जो है वो प्रयोग करते हैं। और प्रमुख इनकी जो विशेषता हम कहें तो ये ऋतु प्रवास करना। ऋतु प्रवास करना मतलब जब ठंड का मौसम होता है, ठंडी बहुत अधिक, यहाँ की जलवायु जो है इस क्षेत्र की वो बहुत कठोर है, बहुत अधिक शीत ऋतु में कड़ाके की ठंड पड़ती है, तो उस समय पे ये लोग जो हैं ये कांगला और उसके आसपास आसपास के क्षेत्र की तरफ प्रवास कर जाते हैं। तो ऋतु प्रवास जो है वो इस जनजाति के लोगों की प्रमुख विशेषता है। और साथ ही साथ आर्थिक क्रिया देखें कि ये किस प्रकार की क्रिया करते हैं, तो प्रमुख रूप से कृषि कार्य करना, भेड़ और बकरी पालन जो है वो इस जनजाति के लोगों की प्रमुख आर्थिक क्रियाएं हैं। अब हम देखते हैं कि ये आईटीबीपी जो है इंटीग्रेटेड ट्राइब डेवलपमेंट प्रोग्राम, समन्वित जनजाति क्षेत्र विकास कार्यक्रम, इसकी आ, इसके प्रमुख उद्देश्य जो है वो क्या थे? तो इसके प्रमुख उद्देश्य थे, पहला तो आ, इस क्षेत्र में, इस भरमौर क्षेत्र में या किसी भी आ, जो जनजातीय क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं जहां ये विकास कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, तो प्रमुख उद्देश्य था कि यहाँ पर इस क्षेत्र की जब हम बात करते हैं तो यहाँ गद्दियों के जीवन स्तर में सुधार लाना।
उसके बाद भरमौर और साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश के जो अन्य क्षेत्र हैं, अन्य भाग जो हैं, उनके बीच विकास के अंतर को कम करना। मतलब भरमौर क्षेत्र जहाँ पर ये गद्दी जनजा, जनजाति प्रमुख रूप से निवास करती है और हिमाचल के अन्य जो विकसित जिले हैं, इन दोनों में विकास में बहुत अंतर देखने को मिलता है। अन्य क्षेत्र जो है वो बहुत विकसित हैं और ये भरमौर क्षेत्र जो है ये विकास के दृष्टिकोण से अपेक्षाकृत पिछड़ा हुआ है। पहला उद्देश्य था इन जनजाति के लोगों के जीवन स्तर में सुधार करना और दूसरा हिमाचल प्रदेश के अन्य जिलों और इस भरमौर क्षेत्र के बीच जो विकास की गति है, हम ये कहें विकास की गति का जो अंतर है, डिफरेंस है, उसे कम करना। ये प्रमुख रूप से दो उद्देश्य थे इसके। अब हम देखते हैं कि इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए या इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए प्रमुख रूप से कौन-कौन से कार्य जो हैं वो किए गए। तो इसके अंतर्गत जो परिवहन है, परिवहन के साथ-साथ कृषि और इससे जुड़े जो कार्य हैं उन सभी का सामाजिक और सामुदायिक सेवाओं के विकास को सर्वाधिक महत्व दिया गया। मतलब जो सामुदायिक और सामाजिक विकास के साथ-साथ यहाँ पर कृषि का भी अधिक से अधिक विकास किया जाए, परिवहन के साधनों को, उन्नत परिवहन के साधनों को संचार के माध्यम से इसे अन्य क्षेत्रों से इसका जुड़ाव हो, ये सुनिश्चित किया गया। तो ये सभी कार्य जो हैं विकास के, ये इस क्षेत्र में किए गए यहाँ इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए। हम भरमौर क्षेत्र के केस स्टडी की बात कर रहे हैं तो पहले हम देख रहे हैं, आप मानचित्र में देख पा रहे होंगे कि भरमौर हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले की भरमौर और होली नामक जो दो तहसील हैं इस पर स्थित है। और यह क्षेत्र जो है ये 32 डिग्री 11 मिनट उत्तर से 32 डिग्री 41 मिनट उत्तरी अक्षांश और 76 डिग्री 22 मिनट पूर्व से छिहत्तर डिग्री तिरपन मिनट पूर्वी देशांतर के बीच फैला हुआ है। इस भरमौर क्षेत्र का कुल क्षेत्रफल 1818 वर्ग किलोमीटर है और इस क्षेत्र का अधिकांश भाग 1500 से 3700 मीटर की ऊंचाई के बीच स्थित है। इस क्षेत्र के चारों ओर ऊंचे-ऊंचे पर्वत हैं। आप देख पा रहे होंगे मानचित्र में, इसके उत्तर में पीर पंजाल और दक्षिण में धौलाधार पर्वत श्रेणियां जो है वो स्थित हैं। पूर्व में धौलाधार श्रेणी का विस्तार जो है वो रोहतांग दर्रे के पास स्थित पीर पंजाल श्रेणी में विलीन हो जाता है।
और जैसा चित्र से, मानचित्र से स्पष्ट है, इस क्षेत्र में रावी और उसकी दो सहायक नदियाँ, बुधिल और तुंदाह नदी, ये बह रही है और इन्होंने गहरे महाखड्डों का निर्माण किया है। और ये इस क्षेत्र को ये जो नदियाँ हैं, इस प्रदेश को चार भूखंडों में बांटती हैं। आप देख पा रहे होंगे, होली, खानी, कुगती और तुंदा, ये चार भूखंड में इन नदियों ने इस भरमौर क्षेत्र को विभाजित कर दिया है। और जैसा हमने बात की थी कि यहाँ की जलवायु जो है वो बहुत कठोर है। यहाँ का औसत मासिक तापमान 4 डिग्री सेंटीग्रेड से 26 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच होता है। और इस क्षेत्र में शीत ऋतु में हिमपात होना एक बहुत ही सामान्य बात है। तो अभी हमने देखा था कि ये जो भरमौर क्षेत्र है, जो चार भागों में विभाजित है, इसमें हम देखते हैं कि जो प्रमुख रूप से होली और खानी क्षेत्र हैं, यहाँ पर विकास अधिक हुआ है और होली और खानी क्षेत्र में आर्थिक विकास अधिक हुआ है और तुदा और कुनाई क्षेत्र में विकास की गति जो है वो धीमी है। अब ये जो विकास कार्यक्रम भरमौर क्षेत्र में चलाया गया, जनजाति विकास कार्यक्रम, तो उसमें हम देखते हैं कि इसके सामाजिक और सांस्कृतिक लाभ जो हैं वो कौन-कौन से थे। तो क्या-क्या सांस्कृतिक सामाजिक लाभ इसमें हुए, तो हम देखेंगे कि इसमें आ, स्कूल, जितने भी स्कूल हैं, शैक्षणिक संस्थान हैं, साथ ही साथ जितने भी शैक्षणिक संस्थान हैं, परिवहन के साधन हैं, पेयजल और आ, संचार के जो है साधन हैं, साथ ही साथ विद्युतीकरण का भी इस क्षेत्र में बहुत अधिक विकास हुआ। फिर हम ये देखेंगे कि जितने भी शैक्षणिक संस्थानों का विकास किया गया तो इसके कारण यहाँ पर साक्षरता दर में बहुत तेजी से वृद्धि हुई। इसका प्रभाव हमें साक्षरता दर में वृद्धि के रूप में देखने को मिला। और ये हम देखते हैं कि विशेष रूप से जो महिला साक्षरता महिला साक्षरता दर जो है वो 2011 में बढ़कर 65 परसेंट हो गई। 2011 में 65 परसेंट हुई और हम ये देखेंगे कि ये 1971 में केवल एक दशमलव आठ प्रतिशत आठ प्रतिशत थी। तो हम देखते हैं कि कितनी आ, कितना बहुत तेजी से विकास हुआ या कितनी आ, बहुत अधिक वृद्धि हुई साक्षरता दर में और विशेष रूप से महिला साक्षरता दर में। तो हम इसके आ, जो लाभ हैं ये हमको ऐसे ही देखने को मिल रहे हैं। और साथ ही साथ आ, इसका प्रभाव एक अलग और हुआ कि जो पुरुष और महिला की जो साक्षरता दर है उन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है या अंतर है उसमें भी कमी देखने को मिली।
फिर हम देखते हैं कि जो लिंगानुपात है, मतलब प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं महिलाओं की संख्या, तो लिंगानुपात में भी सुधार हुआ और वहाँ पर इस जनजाति में प्रमुख रूप से जो बाल विवाह की प्रथा देखने को मिलती थी, चूँकि साक्षरता दर में वृद्धि हुई और विशेष रूप से महिलाओं की साक्षरता दर में वृद्धि हुई, इसका परिणाम हमें ये देखने को मिला कि वहाँ पर बाल विवाह की दर में भी बहुत तेजी से कमी आई। फिर हम देखते हैं कि वहाँ जो पशुचारण है, पशुचारण के घट महत्व जो है वो घट गया और इसके कारण जो ऋतु प्रवास वहाँ पर किया जाता था उस ऋतु प्रवास में भी कमी आई। साथ ही साथ जो परंपरागत खाद्यान्न फसलें हैं, वहाँ पर जो लोग परंपरागत खाद्यान्न फसलों का ही अधिकतम उत्पादन करते थे अपने पेट भरने के उद्देश्य से, अब वो खेती या उन खाद्यान्न फसलों का, परंपरागत खाद्यान्न फसलों का उत्पादन तो किया जाता ही है, लेकिन इसके साथ ही साथ अब पशुचारण और पशुचारण के साथ साथ दालें और जो अन्य नकदी फसलें होती हैं उनकी कृषि में भी यहाँ पर उस दर में भी हमें वृद्धि देखने को मिली। तो ये प्रमुख सामाजिक और सांस्कृतिक लाभ हमें इस जनजाति विकास कार्यक्रम के चलाने से यहाँ पर स्पष्ट रूप से दृष्टिगत होते हैं या दिखते हैं, जिसके कारण इस भरमौर क्षेत्र का जो विकास है वो निरंतर आगे की तरफ बढ़ रहा है।